तो गैस अगर आप क्रिकेट के लवार हूँ तो इस बार IPL देखने का मज़ा और भी यहाँ पर ज्यादा होने वाला है ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ विकॉस सबसे पहला आपको यह चीज पता हुआ कि इस बार जो आपको Disney Plus Hotstar में IPL देखने को नहीं मिलेगा इस बार जो IPL के राइट्स है वो यहाँ पर Jio के पास है और Jio अपने Jio Cinema एप पर हम लोग को IPL दिखाने वाला है और उसके लिए कोई भी चार्जिस नहीं लगेंगे यानि कि कोई सबस्क्रिप्शन ने लेना होगा बिल्कुल फ्री में आप IPL देख सकते हो यह तो हो गई पहली चीज दूसरी चीज यह कि आप 4K क्वालिटी तक स्ट्रीम कर सकते हो IPL यानि कि आप चाहो तो यहाँ पर 1080p यहाँ पर 2K या फिर 4K तक भी आप जिस भी क्वालिटी में देखना चाहते हो अपने डिवासिस के हिसाब से मालोग के पास बड़ा टीवी है तो उसमें आप 4K क्वालिटी तक यहाँ पर फ्री में IPL देख सकते हो बट यहाँ पर एक यहाँ पर एक लिस्ट दे देता हूँ आप यहाँ पर देख लेना है कि कितने क्वालिटी में आप स्ट्रीम करोगे IPL को तो आपको कितना डेटा यहाँ पर खर्च होने वाला है अब यह थोड़ा सा उपर नीचे भी हो सकता है बिकॉस जब आप यूज करोगे तो आपको चलाएगा कि कितना डेटा यहाँ पर असल में यूज होता है बट यहाँ पर देख सकते हो एक लिस्ट है जिसके हिसाब से यहाँ पर एतना डेशा यूज हो सकता है यहाँ पर 240 में अगर पिक्सल्स पर देखोगे तो आपको इतना यहाँ पर जो डेटा खर्च होगा 720 या 4K देखोगे तो आपको इस तरह से यहां पर data usage होने वाला है अभी IPL देखने के जो experience है उसको next level पर ले जाने के लिए Jio एक new feature पर काम कर रहा है जिसको बोलते है appointment viewing आपको पता ही होगा because मैंने आपको अलड़ी बताया था एक वीडियो में कि appointment viewing क्या है अगर आपको नहीं पता है तो यहां पर याद करो मैंने आपको एक बर बताया था तो जैसे कि आप सभी को पता होगा कि जो IPL के rights है वो यहां पर Jio के पास है अब जो Jio वो अपने Jio cinema में जो हो IPL दिखाने वाला है अभी इससे benefit क्या है because यहां पर Jio एक new technology को काम ले रहा है अपने यहां पर आने वाले IPL matches में तो इससे होगा क्या तो actually जब भी आप यहां में match देखते हो तो आप चाहे TV में देखो चाहे computer में देखो laptop में देखो या फिर smartphone में देखो नीचे आपको यहां पर run दिखता है कि कितना run हुआ है कितना over हुआ है कितने यहां पर wicket गए हैं उसके बडर time to time आपको यह भी दिखाय जाता है कि कितना run rate चल रहा है किस यहां पर player ने कितना score किया है कितने 6 किये हैं और वगळा वगळा चीजे तो यहाँ पर दिक्कत क्या है कि उसके लिए आपको wait करना पड़ता है कि screen में यह चीज कब दिखाया जागा, कब run rate वगरा दिखाया जागा और जो भी चीज़ा है यहाँ पर किस player ने कितना यहाँ पर run लिया है, कितने six मारे हैं वगरा वगरा तो इस technology के implement होने के बाद यहाँ पर side में ही आपको option मिल लाएगा, जहाँ पर आप live check out कर सकते हो, कि यहाँ पर हाँ, इतना यहाँ पर run rate चल रहा है, इस player में यहाँ पर इतना score किया है, इतने runs लिये हैं और वगरा वगरा चीज़े, तो सब कुछ आपको देखने को मिल लाग जिससे क्या होगा कि अगर आपके पास कोई जियो phone है, या फिर कोई भी smartphone है, उसको आप चाहो तो अपने TV से connect कर सकते हो, उसके बाद अपने smartphone आप कुछ भी play करते हो, तो वो आपी TV में देखेगा, तो यहाँ पर इसी कारण से लोग अभी इसको launch करने वाला है, ताकि जो है March के महिने में भी इसको launch करते हैं, तो ही यहाँ पर ज्यादा वो सेल होगा, यहाँ पर IPL का टाइम आया है, मतलब आ रहा है, तो ज्यादा अच्छा होगा अगर वो लोग यहाँ पर जल्दी इसको launch करें, तो तो guys, यह कुछ चीजे थी जिससे कि आपके IPL देखना का यहाँ पर 2-3-4 गुणा तक यहाँ पर बढ़ सकता है, वैसे आपको कैसा लगा यह वीडियो मुझे कमेंट सेप्शन में जरूर से बताना, आपको वीडियो पसंद आए, वो वीडियो को एक लाइक जरूर से करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, मैं आपको तब से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद, बंदे मातर हूँ